और आप देखना शुरू कर चुके हैं धाकड़ टीवी। हमारे देश में बेरोजगारी, गरीबी, भुखमरी ऐसे अहम मुद्दों को दरकिनार करके हमारे देश की मीडिया और हमारे देश के राजनेता लोग इंडिया बनाम भारत करने पे तुले हुए हैं। हमारे देश में सबसे अहम चर्चा चल रहा है कि हमारे देश का नाम भारत होना चाहिए या इंडिया होना चाहिए। बहन कुमारी MAYAWATI ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कहा कि जो लोग भी हमारे देश का नाम बदलना चाहते हैं असंवैधानिक है और संविधान को बदलने का एक कोशिश है ये। इन्हीं सारी बातों पर विस्तार से बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं गौतम रत्ना जी, जो कि BAHUJAN फिल्म प्रोडक्शन हाउस चलाते हैं। कई सारी मूवियां इन्होंने अपने प्रोडक्शन हाउस के जरिए बना भी चुके हैं। फिलहाल ये BAHUJAN समाज को जागरूक करने का प्रयास करते हैं। इन्होंने संविधान का गहन अध्ययन किया है, कानूनी दाव पेच भी अच्छे से जानते हैं और इसके सहारे बहुत सारे लोगों को सुरक्षा भी प्रदान करते हैं। इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि जो हमारे देश में आज मुद्दा छिड़ा हुआ है भारत बनाम इंडिया, ये संविधान के लिए कितना सही है, कितना गलत है, क्योंकि MAYAWATI जी का ये मानना है कि ये संविधान को बदलने की एक कोशिश है। क्या लगता है?
आ, सर सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद और सभी दर्शकों को, सभी देशवासियों को JAIBHIM, जय भारत, जय संविधान। देखिए, ये जो मुद्दा छिड़ा है, जो आप सवाल कर रहे हैं, आ, इसकी मैं गहराई में जो अध्ययन किया है मैंने, वो आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ दर्शकों को भी कि इस तरह की कोशिश ये अभी नहीं हो रही है, क्योंकि अब तो पूरा भाजपा और RSS का पूरा कब्जा है सरकार पर, तो वो जो चाहेंगे वो करने की कोशिश करेंगे।
हाँ, हाँ। हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन मैं आपको पीछे ले जा रहा हूं, जब बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने जब कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा India is Bharat, India Bharat एक ही बात है, कोई अलग नहीं है, ये सिर्फ इंडिया को हटाने की बात कर रहे हैं।
हाँ। Bharat, हाँ, बिल्कुल। हम्म।
ये कोशिश जब बाबा साहब ने संविधान सभा में संविधान को प्रस्तुत किया, उस टाइम भी की गई, बहुत कम लोगों को शायद जानकारी होगा इस बारे में, और इस पर एक वोटिंग भी हुई उस जमाने में।
हम्म। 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 अच्छा, उस वक्त भी चर्चा हुआ था कि भारत का नाम इंडिया नहीं होना चाहिए।
जी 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 हाँ, उस टाइम वोटिंग की गई इसके लिए।
अच्छा।
वोटिंग में जो बाबा साहब ने इंडिया that is Bharat का जो वहां पर लिखा संविधान के अंदर, तो वहां पर जब वोटिंग हुई इसके लिए, क्योंकि कुछ लोग जो ब्राह्मणवादी ताकतें तब भी थी, आज भी हैं, वो आज से नहीं है, वो तो ये अलग बात है कि अब बहुत ज्यादा वो हावी हो गई है मनुवादी और ब्राह्मणवादी ताकतें, लेकिन उस टाइम भी कम नहीं थी।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हाँ।
तो उस टाइम जो लोग थे संविधान सभा के अंदर, उन्होंने इस पर ऑब्जेक्शन किया कि इंडिया का नाम इस्तेमाल नहीं होना चाहिए, भारत होना चाहिए।
हम्म, हम्म।
तो बाबा साहब ने और जो आ, कमेटी में कुछ लोग धर्मनिरपेक्ष भी थे, क्योंकि मुस्लिम मुस्लिम भी काफी थे, और हमारे BAHUJAN समाज के लोग तो बहुत कम थे जिनको दलित कहते थे या एस सी एस टी, जो बाबा साहब ने बाद में क्रिएशन किया।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
एस सी एस टी तो पहले कोई बोलता ही नहीं था।
पहले तो शूद्र सब चलता था या दलित भी बाद में आया है।
हम्म, हम्म।
तो जब वोटिंग हुई तो यही प्रस्ताव गिर गया था उनतालीस बनाम इक्यावन, यानी इसके समर्थन में उनतालीस वोट पड़े थे कि सिर्फ भारत नाम रहना चाहिए, इंडिया इसके साथ में नहीं जुड़ना चाहिए।
हम्म। नहीं जुड़ना चाहिए।
और इक्यावन पड़े थे इस समर्थन में जो बाबा साहब ने नाम दिया इंडिया that is Bharat.
मतलब जो बाबा साहब ने इंडिया दैट इज भारत का जो नाम दिया था उसके समर्थन में इक्यावन लोग थे।
जी। इक्यावन लोग आए थे उस टाइम। इक्यावन लोगों ने जो टोटल बॉडी थी उनतालीस और इक्यावन आप टोटल कर लीजिए, यानी कि नब्बे लोग हो गए।
हाँ, हाँ। अच्छा।
तो नब्बे लोगों में से इक्यावन लोगों ने इंडिया दैट इज भारत के समर्थन में वोटिंग किया। तो अब परिस्थितियां बदल गई हैं। अब भाजपा और RSS को दिखता है, ये लगता है कि पूरे देश पे हमारा कब्जा हो चुका है, तो इसलिए वो कोशिश कर रहे हैं कि इसको, मतलब एक्चुअली क्या है, धीरे धीरे जो उस, उसकी जो चाल है ना भाजपा और MODI सरकार की, कि धीरे धीरे पूरे संविधान को ही खत्म कर दिया जाए और कर, करा जा रहा है, आप देख भी रहे हैं।
हाँ। कब्जा हो चुका है। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
इतने सारे अमेंडमेंट हुए, पहले एस सी एक्ट को हटाया गया, फिर वो जब लोग सड़कों पर आए तो उसको वापस लिया गया।
बिल्कुल।
इवन then कि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट भी कहीं ना कहीं जो सारे डिसीजंस आज जितने भी भारत के अंदर हाई कोर्ट हैं, कोर्ट हैं या सुप्रीम कोर्ट है, <clears throat> वो भी हिंदुत्व की मानसिकता से फैसले दे रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने भी एस सी एक्ट को हटा दिया था, अगर लोग लोग सड़कों पे नहीं आते तो वो एक्ट भी खत्म हो गया होता।
हाँ। बिल्कुल।
तो ये धीरे धीरे करके जो बेनिफिशिएबल चीजें उसके लिए हैं, BAHUJAN कम्युनिटी के लिए, S C S T OBC में, उनको धीरे धीरे ये खत्म कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। अभी कुछ दिन पहले MOHANBHAGWAT ने स्टेटमेंट दिया था कि जब तक छुआछूत रहेगा, भेदभाव रहेगा, तब तक, हाँ दो दिन पहले, तब तक आरक्षण जिंदाबाद रहना चाहिए।
जी। हाँ, दो दिन दो दिन पहले का है। हाँ। जी।
तो क्या लगता है MOHANBHAGWAT जैसे व्यक्ति ऐसे स्टेटमेंट दे रहे हैं कि जब तक भेदभाव रहेगा, छुआछूत रहेगा, तब तक आरक्षण रहना चाहिए, तो कैसे मान सकते हैं इन सारी चीजों को? अभी दो दिन पहले MOHANBHAGWAT जी ने स्टेटमेंट दिया था कि जब तक भेदभाव छुआछूत रहेगा तब तक आरक्षण रहेगा, और लोगों का आरोप भी लगता है कि RSS आरक्षण विरोधी है, RSS संविधान विरोधी है, लेकिन जो संविधान विरोधी बताया जाता है जिस RSS को, उसी के प्रमुख MOHANBHAGWAT ऐसा स्टेटमेंट स्टेटमेंट दे रहे हैं, तो क्या लगता है उनका स्टेटमेंट ये राजनीतिक है या उनके हृदय परिवर्तन हो रहा है?
देखिए, नहीं, तो ये इसमें कोई हृदय परिवर्तन MOHANBHAGWAT का नहीं हो रहा है, ये राजनीति से प्रेरित है।
हाँ। हाँ।
दूसरी बात कि हमारे जैसे और अ, अ, अरुण धाकड़ टीवी जैसे लोग या ऐसे बहुत सारे चैनल हैं जो इस पर काम कर रहे हैं, उससे क्या हो रहा है कि लोग हिंदू धर्म को छोड़ने का काम कर रहे हैं, वो BUDDHISM में जा रहे हैं, BUDDHISM का सर्टिफिकेट बनवा रहे हैं, तो हिंदू धर्म की संख्या कम होगी।
हाँ। हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसलिए उन्होंने 2024 के इलेक्शन को देखते हुए ये बयान का एक शगुफा छोड़ा है।
हम्म। हम्म।
जैसे ही 2024 की सरकार दोबारा से बना लेंगे इसके पीछे, तो इसको बिल्कुल खत्म करेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म।
और पहले हो भी चुका है, फिर पहले क्यों किया गया?
बिल्कुल।
क्या तब भागवत नहीं था?
जब पहले एस सी एक्ट को खत्म किया गया केंद्र सरकार द्वारा, तब भागवत नहीं था क्या?
हम्म। बिल्कुल।
तभी भी तो भागवत था। तो भागवत ने तो विरोध में बयान नहीं दिया था उस टाइम। तो वो जो आरक्षण का जो सिगुफा वो भागवत छोड़ रहे हैं, वो सिर्फ़ 2024 को देखते हुए, ताकि ये लोग जो धीरे धीरे हिंदू धर्म को छोड़ रहे हैं उसको ना छोड़ें, और साथ में एक परसेप्शन बना दिया जाए कि नहीं नहीं RSS तो आरक्षण विरोधी नहीं है, तो भाजपा को वोट कर दें, दोबारा सरकार 2024 में दोबारा इनकी बन जाए। ये ये इसके अंदर सीधा एक ये षड्यंत्र है कि लोगों को समझना चाहिए, हमारे लोगों को।
बिल्कुल। तो आपकी नजरों में हमारे देश का नाम भारत होना चाहिए, इंडिया होना चाहिए, या सिर्फ ये जनता को मुद्दों से भटकाने की कोशिश है?
ये देखिए, हमारे जो बाबा साहब ने जो संविधान में लिखा है, India that is Bharat, it is correct word है।
हाँ। हाँ।
आ, क्योंकि आप कोई ऐसे कोई ऐसा वर्ड बताइए जिसका हिंदी का इंग्लिश मीनिंग ना हो। कोई ऐसा वर्ड है क्या पूरे दुनिया के अंदर?
नहीं।
कोई जो भी आप सर्च करते हैं गूगल पे, कहीं पे भी सर्च करते हैं किसी प्लेटफॉर्म पे, तो हर इंग्लिश शब्द का एक हिंदी शब्द भी होता है।
बिल्कुल।
तो इंडिया एक इंग्लिश का शब्द है, उसका जो मीनिंग हिंदी में वो भारत है। तो इसमें कौन सा बड़ी बात है कि उसको छेड़खानी करके आप इंडिया को खत्म करके, तो इंग्लिश में क्या कहेंगे उसको, इंग्लिश में क्या कहेंगे?
बिल्कुल।
तो ये सीधा सीधा India that is Bharat is the correct word. और ये धीरे धीरे जो बाबा साहब को ऐतिहासिक रूप में भारत में देखा जाता है, उनके नाम को खत्म करने की साजिश है।
हाँ।
ये इंडिया, इंडिया ये इंडिया भारत वर्सेस नहीं है, ये ये अंबेडकर संविधान वर्सेस है।
हम्म।
भाई जब उनको उनको लोग किस लिए याद करते हैं कि उन्होंने संविधान लिखा। और जब धीरे अभी जैसे प्रधानमंत्री के सलाहकार ने, आर्थिक सलाहकार, क्या प्रधानमंत्री की बिना सलाह के कह सकता है कि संविधान को बदलने की जरूरत है और सनातनी संविधान लाना चाहिए?
हम्म, हम्म। नहीं।
सनातनी संविधान, जो लोग जो लोग ये बोलते हैं कि हम सनातनी हिंदू हैं, मैं उनसे ये पूछता हूँ बार बार कि फिर तू जाट क्यों है भाई, तू जाटव क्यों है, तू गुजर क्यों है, तू ठाकुर क्यों है, तू पांडे क्यों है?
बिल्कुल।
इस पर उनके पास जवाब नहीं होता है। तो कैसे सनातनी होगा भाई? कौन सा सनातनी संविधान लाओगे आप? कौन से संविधान की सनातनी संविधान बनाने की बात कर रहे हैं? यहाँ जो मेन मुद्दा है उस पर हमारे समाज के, बहुजन समाज के लोग भी नहीं बोल पाते हैं ठीक से। ये सीधा सीधा संविधान भारत का नाम बदलने की वो नहीं है, कोई मैटर नहीं है। मैटर ये है कि इस हिस्ट्री से डॉक्टर अंबेडकर साहब को, बाबा साहब को कैसे आउट किया जाए।
यानी MAYAWATI जी ने जो आशंकाएं जत-, जताई है कि संविधान बदलने की कोशिश की जा रही है, तो बिल्कुल ही सही है ये।
बिल्कुल सही है, लेकिन वो भी खाली ट्वीट करती है ना, सड़क के आंदोलन पे आए।
नहीं, नहीं, मैं, मैं, बहन जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बाकायदे बताया कि हमारी पार्टी इसका विरोध करेगी।
विरोध कैसे करेगी? सड़कों पे आइए ना, सड़कों के आंदोलन से विरोध पता लगता है ना। खाली ट्वीट करने से और द, दस पत्रकार प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाने से क्या आपकी आवाज को MODI RSS सुनेगा क्या?
जब तक आप ये मानते हैं कि नहीं, कोई भी <clears throat> जैसे कि S C S T act में बाद में उनको बदलना पड़ा, कैसे बदला? जब रोड सड़क के आंदोलन पे आ गए, लोगों ने देश में आगजनी की, उसमें हमारे BAHUJAN समाज के तेरह चौदह लोग शहीद भी हुए। तो जब तक आप कुर्बानी नहीं देंगे तब तक आपको कुछ हासिल होने वाला नहीं है। ये ट्वीट और प्रेस कॉन्फ्रेंस से मैं नहीं समझता हूं कि कोई MAYAWATI या BAHUJAN समाज पार्टी या किसी नेता की बात का असर MODI या भागवत या RSS या अमित शाह को होने वाला है, मुझे नहीं लगता है। इसके लिए सड़क के आंदोलन की जरूरत है, वो भी लाखों करोड़ों में जब लोग सड़क पर आएंगे तब इनको मजबूर करेंगे, तब ये जाकर के ये तो ये तो एक तरीके से कोशिश है कि अहिंसक देश में देश में गृह युद्ध है, अहिंसक स्थिति पैदा की जाए। ये इस तरह की कोशिश के रूप में मैं देख रहा हूँ इसको। और उसमें क्या होता है कि अहिंसक में <clears throat> जो BAHUJAN समाज के लोग हैं वो सामर्थ्य नहीं है, ना उनके पास हथियार है, वो डरते भी हैं, कानून से भी डरते हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
जो दूसरा पक्ष ब्राह्मणवादी है वो ना कानून से डरता है और वो हथियारों से लैस है। तो वो अहिंसक अहिंसक आंदोलन अहिंसक बनाने की इसको एक तरीके से देश को और गृह युद्ध छेड़ने की मुझे इसमें साजिश नजर आती है, जिसका मैं पुरजोर विरोध करता हूं। और मैं अपील करना चाहूंगा अपने BAHUJAN समाज के खासतौर से लोगों से कि उनको सड़क के आंदोलन का रास्ता अपनाना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल, इन्होंने सही कहा कि 2 अप्रैल का आंदोलन भी सड़कों पे आने से ही हम अपने अधिकारों को बचा पाए थे। वैसे ये मुद्दा भटकाने के लिए इंडिया बनाम भारत किया जा रहा है। बाकी इस वीडियो के बारे में आपकी जो भी राय कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। हमारे साथ थे गौतम रत्ना जी, जो कि BAHUJAN फिल्म प्रोडक्शन हाउस चलाते हैं और अपने प्रोडक्शन हाउस के जरिए बाबा साहब, गौतम बुद्ध, BAHUJAN महापुरुषों से जुड़ी बहुत सारी चीजें आप लोगों तक लाते रहते हैं। समाज को जागरूक करने के लिए इन्होंने अपना पूरा प्रोडक्शन हाउस लगा दिया है। और कुछ कह
और हम अपने यहाँ अपने समाज के बच्चों को एक फ्री ट्रेनिंग भी देते हैं, वो भी आपको बता रहा हूँ मैं, चाहे वो एडिटर बनना चाहें, चाहे कैमरामैन बनना चाहें या डायरेक्शन में जाना चाहें, जिस जितने भी इससे रिलेटेड फील्ड हैं वो हम फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग देते हैं उनको।
हाँ।
और रहने के लिए भी हम फ्री अकोमोडेट करते हैं उनको। खाली बिजली का बिल और खाने का खर्चा उनको चलाना होगा। और उसके अलावा जो एट्रोसिटीज होती हैं पूरे देश के अंदर, एट्रोसिटीज पर AAJTAK कोई ऐसा केस नहीं है जिसमें मेरे फोन पे जाने के बाद कार्रवाई ना हुई हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस केस में हम वहाँ के एसएसपी, डीएम या सीओ या एसएचओ सबको हम कॉल करते हैं कि भाई ये एक्ट लगना चाहिए था, क्योंकि संविधान का अध्ययन किया हमने।
बिल्कुल, बिल्कुल।
इस संविधान की ताकत आज जो हमारे पास है, आपके पास है, अगर ये संविधान को ये लोग खत्म करने के लिए काम कर रहे हैं, अगर ये संविधान खत्म हो गया तो आज जो मैं कर पा रहा हूँ ये कभी हम लोग कोई भी नहीं कर पाएगा, मैं क्या कोई भी नहीं कर पाएगा। तो इसलिए मैं आ, अपने देश के लोगों से, BAHUJAN समाज के लोगों से अपील मेरी बार बार रहती है कि आपको सड़क के आंदोलन पर उतरना पड़ेगा।
मतलब ये एक ऐसे शख्स हैं जो बिना किसी पद पे हो, ना होते हुए भी अधिकारों की लड़ाई लड़ते हैं और लोगों को न्याय भी दिलाते हैं, सिर्फ बाबा साहब के संविधान के गहन अध्ययन करने की वजह से और बाबा साहब की दी हुई शिक्षाओं की वजह से। बाकी इस वीडियो के बारे में आपकी जो भी राय है कमेंट बॉक्स में बताएं और अधिक जानकारी के लिए ऐसी ऐसी वीडियो देखते रहिए।
सभी साथियों को JAIBHIM, जय भारत, जय संविधान।
हमारे चैनल लाइक, सब्सक्राइब मत भूलिएगा।
BAHUjan दस्तक को शेयर, देखना JAIBHIM, जय संविधान, धन्यवाद।
जय भारत, नमो बुद्धाय।
चैनल आर्थिक समस्या से गुजर रहा है।
अगर आप BAHUJAN समाज में बाबासाहेब अम्बेडकर और तथागत बुद्ध की विचारधारा को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमें आर्थिक सहयोग प्रदान करें, ताकि हम अपने चैनल के माध्यम से देश विदेश में समता, बंधुता, एकता और संवैधानिक अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। आप अपनी सहायता राशि नीचे लिखे खाते में जमा करा सकते हैं। खाता धारक गौतम रत्ना, खाता संख्या तीन एक छह नौ पाँच सात छह आठ छह पाँच एक, I F S C code S B I N शून्य शून्य छह शून्य तीन तीन छह, बैंक भारतीय स्टेट बैंक। आप हमारे बैंक खाते का विवरण स्क्रीन पर भी देख सकते हैं।
JAIBHIM, JAIBHIM.
मैं गौतम रत्ना आपका BAHUJAN फिल्म प्रोडक्शन में स्वागत करता हूं और आप हमारे प्रोडक्शन हाउस के अंदर अपना कैरियर बना सकते हैं as a film director, as a producer and actor and actress and editor and cinematographer also. और अगर आपको फिल्म से रिलेटेड कुछ भी, अ, प्रोजेक्ट आपको बनवाना है तो हमारे पास में पूरा सेटअप है, जिसमें फिल्म कैमरा है, शूटिंग लाइट्स है और एडिटिंग है, सारा ए टू जेड एक ही जगह पर आपको हमारे यहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर्स पर nine eight one double zero eight five seven one four और eight five one triple zero five seven one four. हमारे वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं W W dot film service India dot com और हमें मेल भी कर सकते हैं Gautam films production at the rate Gmail dot com पर। धन्यवाद।